हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TRISHAKTI ACADEMY में। और आज हम डिस्कस करेंगे पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम 2022 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की एक और सीरीज़ आपके लिए लेकर आए हैं स्टूडेंट। इसमें आज हम जानेंगे मैथ्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं, उन क्वेश्चंस को आज हम डिस्कस करेंगे। और स्टूडेंट देखिए, अगर आप यूपी और उत्तराखंड किसी भी देखिए स्टेट से हैं और आप पॉलिटेक्निक की प्रिपरेशन कर रहे हैं स्टूडेंट, तो ये आपके लिए देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस होने वाली हैं, क्योंकि इसी तरीके के क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में भी देखने के लिए मिलेंगे स्टूडेंट। तो इससे पहले हम देखिए चार मॉक टेस्ट डाल चुके हैं और आप उनकी पीडीएफ भी ले सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर। और हमारा टेलीग्राम चैनल है TRISHAKTI ACADEMY के नाम से ही स्टूडेंट, हमारे चैनल का लोगो है, वहाँ पर जाकर आप क्या कर सकते हैं, जो है डाउनलोड कर सकते हैं सभी मॉक टेस्ट को। स्टूडेंट देखिए, आज भी देखिए हम एक मॉक टेस्ट डिस्कस कर रहे हैं मैथमेटिक्स के, इसमें क्वेश्चन रहेंगे स्टूडेंट। तो चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन को हम शुरू करेंगे स्टूडेंट। तो देखिए स्टूडेंट, ये आपके स्क्रीन के सामने देखिए आ चुके हैं क्वेश्चंस। तो देखिए ये पहला क्वेश्चन है कि आपको इस फिगर में देखिए एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है स्टूडेंट। और स्टूडेंट सभी वीडियोस आप कॉन्सेप्ट वाइज भी देख सकते हैं हमारी, हमने सभी वीडियोज जो है कॉन्सेप्ट वाइज भी बनाई है हर टॉपिक पर, तो वो आप हमारी जी प्लेलिस्ट 2021 में जाकर देख सकते हैं। स्टूडेंट देखिए, जब भी हम किसी दो बिंदुओं से देखिए सेंटर पर लाइंस खींचते हैं तो यहाँ बीच में एक एंगल सबटेंड होता है, मानिए ये कितना होता है आपका थीटा। और यहाँ पर इसी पॉइंट से अगर आप बिल्कुल एक्सट्रीम एंड पर देखिए क्या करते हैं, एंगल सबटेंड करते हैं। तो स्टूडेंट ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो एंगल यहाँ पर बना होता है उसका डबल जो होगा वो एंगल आपका सेंटर पर सबटेंड करेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे अगर 35 डिग्री एंगल है तो यहाँ पर देखते ही आपको 70 डिग्री टिक कर देना है, क्योंकि ये एक आपकी थ्योरम भी है क्लास नाइन्थ में। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या जाएगा, 70 डिग्रीज आंसर आएगा, बिल्कुल सही जवाब। इसके बाद देखिए दिए गए चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है, तो एक्स का मान होगा, एक्स की वैल्यू आपको बतानी है, यदि जो ओ है वो वृत्त का क्या है, केंद्र है। स्टूडेंट देखिए एंगल सबस्टैंडर्ड इन हेमिस्फीयर, यानी जो कोण बनाया जाता है किसी भी देखिए अर्धवृत्त में इस तरीके से, यानी सेमी सर्कल में स्टूडेंट, हेमिस्फीयर नहीं सेमी सर्कल, ये देखिए ये सेंटर हो गया। और अगर यहाँ पर कोई एंगल बनाया जाता है तो ये एंगल का मान कितना होता है, 90 डिग्री। ये कितना है, 90। अगर ये 90 डिग्री है, अगर ये एंगल 90 डिग्री है, ये 40 डिग्री है और ये एक्स है, तो एक्स का मान हम आसानी से निकाल सकते हैं। इन दोनों के योग को हम घटा देंगे किसमें से, 180 में से घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा 50। आंसर कितना आएगा स्टूडेंट, 50 आएगा, ये ध्यान रखिएगा। आंसर कितना आएगा, 50। I hope आप समझ गए होंगे कि हमने क्या किया, तीनों एंगल का सम जो है 180 के बराबर रखा और हल कर दिया। चलिए पाई क्या है इसमें से आपको बताना, पाई क्या है इसमें से, rational number, irrational number, integer या नॉन ऑफ these. तो देखिए पाई क्या है, पाई एक अपरिमेय संख्या है। क्या है, पाई एक अपरिमेय संख्या है। स्टूडेंट आप ऐसे ना सोचिएगा कि बाईस बट्टे सात है तो ये परिमेय संख्या नहीं। स्टूडेंट जब आप इसको खोलेंगे तो इसका एक्सपेंशन देखिए बढ़ता ही रहेगा, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा। ये कैसा होगा student, non terminating non repeating, यानी जो बार बार रिपीट भी नहीं करेगा। इस तरीके का यहाँ पर हमारे पास होगा। ये देखिए नॉन टर्मिनेटिंग होगा। ये देखिए इस तरीके से हमारी वैल्यूज आगे बढ़ती जाएंगी। तो इसका आएगा पाई जो है एक इरेशनल नंबर है, ध्यान रखिएगा। 2.35 के ऊपर जो बार है वो किस तरीके की संख्या है स्टूडेंट। देखिए अगर किसी भी संख्या के ऊपर बार लगा हुआ है तो इसको हम सॉल्व कर सकते हैं स्टूडेंट इजीली, इसको हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं इस तरीके से x is equal to two point three five three five three five, इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। फिर आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हंड्रेड एक्स आ जाएगा और इस साइड क्या आ जाएगा two thirty five point three five three five three five. अब आप एक इक्वेशन में दूसरी इक्वेशन को घटा देंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो एक परिमेय संख्या के रूप में होगा। तो इस तरीके से जो भी क्वेश्चन आता है वो क्या होती है, परिमेय संख्या होती है, ध्यान रखिएगा। चलिए इसमें देखिए आपको इस तरीके से सिंपल कैलकुलेशन के क्वेश्चन भी एग्जाम में दे सकते हैं। देखिए अंडर रूट तीन सौ चौबीस यानी अट्ठारह, अट्ठारह का होता है यहाँ पर अंडर रूट अट्ठारह, यहाँ पर कितने सौ चौबीस का रूट क्या आएगा अट्ठारह, इसका आएगा सात, सिक्स सेवेंटी सिक्स का क्या आएगा आपका छब्बीस, वन सिक्सटी नाइन का क्या आएगा तेरह, फिर यहाँ पर आएगा वन ट्वेंटी सिक्स, मल्टीप्लाई में ही है ये भी मल्टीप्लाई है अपॉन में नाइन, अपॉन में नाइन। तो यहाँ पर ये आपका क्या आ जाएगा, ये वन, ये टू, ये छब तेरह के पहाड़े में छब्बीस दो बारी में आता है तो यहाँ पर आ जाएगा दो, और आप इस सेवन से इसको काटेंगे तो यहाँ पर आपका कितना आएगा स्टूडेंट वन, और यहाँ पर कितना आएगा फिफ्टी सिक्स। तो फिफ्टी सिक्स कितने बारी में आता है अट्ठारह बारी में, तो अट्ठारह दूनी छत्तीस और छत्तीस दूनी बहत्तर, छत्तीस दूनी बहत्तर। तो यहाँ पर आंसर कितना आ रहा है स्टूडेंट आपका बहत्तर आंसर आएगा। कितना आएगा आंसर बहत्तर आएगा, ध्यान रखिएगा। इस तरीके के कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन भी आ सकते हैं स्टूडेंट। देखिए वो क्वेश्चन आ गया जो मैं आपको ये बता रहा था कि जीरो पॉइंट दो सात दो सात यानी जीरो पॉइंट दो सात के ऊपर बार, इसको आप परिमेय में कैसे लिखेंगे इस संख्या को। तो स्टूडेंट मैंने आपको बताया था जैसे आपका क्या है zero point two seven two seven, तो इसमें दो और सात बार बार रिपीट कर रहा है, तो आप मान लेंगे एक्स बराबर zero point two seven two seven इस तरीके से बढ़ता ही जा रहा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर दो डिजिट के बाद देखिए पॉइंट को रिप्लेस करना है, तो आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे क्वेश्चन में तो हंड्रेड एक्स हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा twenty seven point two seven two seven. अब एक आप इक्वेशन इसको ए मान लें, इसी को इक्वेशन बी मान लें। अब बी में से, अब बी में से आप ए घटा दें तो क्या आएगा यहाँ पर निन्यानवे एक्स बराबर सत्ताईस ये आ जाएगा। अब आप इसे सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा नौ, इसको आप तीन के पहाड़े से सॉल्व करें और यहाँ पे आएगा ग्यारह। तो एक्स का मान क्या आएगा, एक्स का मान क्या आएगा, नौ बट्टे ग्यारह। क्या आएगा, नौ बट्टे ग्यारह। तो आप समझ गए हैं आंसर किस तरीके से आया। आपने x के बराबर में zero point two seven two seven two seven को मान लिया, सौ से गुणा कर दिया और फिर आपने एक इक्वेशन में से दूसरे इक्वेशन को घटा दिया और x का मान आपने प्राप्त कर लिया। तो आपके पास नौ बट्टे ग्यारह जो है बिल्कुल सही उत्तर है, यही इसका सही आंसर है नौ बट्टे ग्यारह, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आपको यहाँ पर इन संख्याओं का ज्योमेट्रिक मीन बताना है। आपको ज्योमेट्रिक मीन, आपने अर्थमेटिक मीन तो सुना होगा कि दो को आप कोई दो संख्याओं को जोड़ के दो से भाग कर दे, ये तो अर्थमेटिक मीन हुआ। पर यहाँ पर इन संख्याओं का ज्योमेट्रिक मीन यानी गुणोत्तर माध्य कैसे निकालेंगे, अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट। तो आप क्या करेंगे स्टूडेंट, यहाँ पर यहाँ पर आप क्या करेंगे, सबसे पहले इनकी मल्टीप्लाई कर लें, four into six into nine, four into six into nine. तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए चौबीस गुणा नौ हो जाएगा, तो नाइन फोर जा thirty six, three carry, nine two जा कितना हो जाएगा यहाँ पर, नाइन टू जा आपका कितना हो जाएगा स्टूडेंट, एट्टीन, अट्ठारह और तीन, दो सौ सोलह, कितना आएगा दो सौ सोलह। तो जब आपने इनको गुणा किया तो आपके पास आया दो सौ सोलह। अब आप इसका क्या कर दें, तीन संख्याएं हैं तो यानी इसका क्या करेंगे आप, क्यूब रूट करेंगे। क्या करेंगे, क्यूब रूट। तो दो सौ सोलह किसका क्यूब रूट होगा, छः का। किसका होगा, छः का। तो आंसर आएगा छः। ध्यान रखिएगा जितनी ऊपर संख्या दी होंगी, अगर यहाँ पे दो ही संख्या दी होती ए इंटू बी, तो आप इसका इस तरीके से करते हैं अंडर रूट ए बी। अगर यहाँ पर तीन संख्या है तो A into B into C, आपका यहाँ पर ए बी सी और यहाँ पर क्यूब रूट, तीन संख्या थी। अगर चार संख्या होती तो फोर्थ रूट करते, पर फोर्थ रूट वाला आएगा नहीं क्योंकि आपके पास कैलकुलेटर नहीं रहता एग्जाम में, तो आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। थर्ड थ्री डिजिट तक ही आता है, जो आसान है बहुत। वो मैंने आपको बताया कैसे हमने क्या किया, चार इंटू छः इंटू नौ किया, जो हमारे पास आया अंडर रूट दो सौ सोलह, और ये आपका क्यूब रूट करना है क्योंकि तीन डिजिट है तो क्यूब रूट आप कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा छः। क्या आएगा, छः आएगा, ध्यान रखिएगा। देखिए आयत चित्र की चोटियों के मध्य बिंदुओं को क्रम से मिलाने पर क्या बनता है स्टूडेंट। देखिए अगर आप कोई हिस्टोग्राम बना रहे हैं, ये ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, और आप यहाँ पर कोई हिस्टोग्राम बना रहे हैं इस तरीके से, ये देखिए आयत चित्र इसी तरीके से बनता है, इनके बीच में कोई भी गैप नहीं लेते हैं आप इस तरीके से। अगर आप इनके मिड पॉइंट को, ये ये जो मिड पॉइंट है, इन मिड पॉइंट को अगर आप जोड़ देते हैं तो आपके पास क्या बनता है, क्या बनता है स्टूडेंट। देखिए इस तरीके से आपके पास डायग्राम बनेगा। तो ये क्या होता है आपका, इस तरीके से क्या होता है ये आपका फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। क्या बोलते हैं स्टूडेंट इसे, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन बोलते हैं, बारंबारता बहुभुज बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बारंबारता बहुभुज बोलते हैं। तो चलिए इसका आंसर आएगा बी।
देखिए, यदि किसी खेल को जीतने की प्रायिकता जीरो पॉइंट सात है तो उसे हारने की प्रायिकता क्या होगी? देखिए स्टूडेंट, आपको पता है जीतने की और हारने की प्रायिकता कितनी होती है? एक, दोनों को मिला दें। अगर आप प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग बोलें और प्रोबेबिलिटी ऑफ लूज बोलें तो ये दोनों का योग कितना होगा? एक के बराबर। तो आप क्या करेंगे स्टूडेंट, ये देखिए, ये जो प्रोबेबिलिटी ऑफ आपको क्या निकालनी है, हारने की प्रायिकता, तो एक में से जो जीतने की प्रायिकता उसे आप घटा देंगे तो हारने की अपने आप आ जाएगी, जो आएगी जीरो पॉइंट थ्री। कितनी आएगी? जीरो पॉइंट थ्री। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, इजी क्वेश्चन है। एक थैले में सात लाल काल नौ काली गेंदें हैं, उनमें से एक लाल गेंद के निकाले जाने की प्रायिकता क्या? देखिए स्टूडेंट बहुत आसान है, जितनी टोटल बॉल होंगी सात और नौ, यहाँ पर जितनी टोटल बॉल होंगी सोलह, उनको बट्टे में रख दीजिए। और कि-, कौन सी बॉल निकालनी है आपको? लाल गेंद। तो लाल गेंद क्या है, कितनी लाल गेंद है देखिए यहाँ पर आपको देखनी है, तो लाल कितनी है? सात, तो क्या आ जाएगा? सात बट्टे सोलह। लाल गेंद कितनी है? सात, तो सात बट्टे सोलह आंसर आ जाएगा। लॉटरी के टिकटों में आठ पुरस्कार तथा सोलह खाली हैं। लॉटरी के टिकटों में आठ पुरस्कार तथा सोलह खाली, तो टोटल लॉटरी कितनी है? पहले देखिए आठ और सोलह चौबीस। आपको बोला कि आपको पुरस्कार मिलने की प्रायिकता की है, तो पुरस्कार आपको कितना, आठ, आठ इसके फेवरेबल चांसेस हैं, तो आठ बट्टे चौबीस यानी एक बट्टे तीन, एक बट्टे तीन बिल्कुल सही उत्तर है। B option is the right answer, B is the right answer. ठीक है स्टूडेंट, तो आज के लिए देखिए इतने ही क्वेश्चन हम करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आएंगे स्टूडेंट आपके लिए। आप रोज़ वीडियोस देखते रहिए, कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट करिए, और आप हमें TRISHAKTI ACADEMY के टेलीग्राम पर जरूर फॉलो कर लें, वहाँ पर हम आपको देखिए पीडीएफ जो है इसकी प्रोवाइड करा देंगे। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करें। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट।